अस्पतालों में आंग लगने की घटनाएं और मरीजों की जान जाने के बाद भी इनकी सेफटी को लेकर नीजी से लेकर सरकारी अस्पताल तक उदासीन है बीते एक वर्ष में महस 10% अस्पताल वालों ने ही BMC डिजास्टर विभाग को अपना आपदा प्रबंदक प्लान सौपा है सेश उस्पतालों द्वारा रूची नहीं दिखाए जाने पर BMC अभिने दोबारा नोटिस जारी करने वाली है बतादे की बीते 24 महिनों में मुंबई सहित राचिक के 6 से अधिक अस्पतालों में आग लगने की घटनाए घट चुकी है इसमें 55 लोगों की जान जा चुकी है अस्पतालों से होने वाली इनप्रिय घटनाओ को चालने के लिए BMC प्रसाशन ने सरकारी BMC और नीजी अस्पतालों को डिजास्टर प्लान तयार करने का आदेश दिया था इसके तहट 600 से अधिक अस्पतालों की सूची तयार की गई थी जिसमें से करीब 240 अस्पतालों को इमेल के जरीए नोटिस दिया गया था 240 में 180 बड़े और छोटे नीजी अस्पताल शामिल है बीदे वर्ष परवरी में उक नोटिस भेजा गया था इस नोटिस के साथ BMC ने डिजास्टर प्लान का मसौदा भी भेजा था नोटिस को भेजे हुए एक वर्ष से अधिक का समय बीच चुका है लेकिन अभी तक सिर्फ 25 अस्पतालों ने डिजास्टर प्लान BMC के आपदा प्रबंदग के पास सौपा है BMC के अतरिक तायुक सुरेश का कानी ने बताया कि डिजास्टर प्लान को लेका अस्पतालों को बेजे गए मसौदे में कई सवाल पूछे गए थे इसमें अस्पतालों में आपदा के समय बाहर निकलने के लिए वेकल्पिक व्यबस था अगनी रोधा की यंत्रों को चलाने के लिए स्टाफ को ट्रेनिंग मौक ड्रिल हाथ से के पहले सूशना प्रणाली आदिशा में से इनमसौदे के अधार पर प्लान सौपने का आदेश दिया गया था विरो रपाउच मेट्र मुंबई